आपके पास infinix 7 है, 7 HD है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप hotspot की सेटिंग कैसे कर सकते हैं, कैसे उसका पासवर्ड, नेम वगैरह सब कुछ चेंज कर सकते हैं। तो फुल सेटिंग के लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, hotspot एंड टेथरिंग पे क्लिक करेंगे, पर्सनल hotspot को ऑन कर देंगे, hotspot सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे, ऐसे ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ से तो आप इसका नेम चेंज कर सकते हैं, जैसे कि सेवन स्मार्ट सेवन है ना, तो सेवन ऐसे करके कुछ भी इमोजी वगैरह, ओके, ऐसे सेट कर दिया। पासवर्ड यहाँ से चेंज कर लेंगे, one two three four five six seven eight, okay, password change हो गया। सिक्योरिटी पे जाके सिक्योरिटी का चेंज करने का कोई ऑप्शन नहीं है, चेक मार्क पे क्लिक कर देंगे। पासवर्ड चेंज हो गया है। शेयर hotspot के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे इसको स्कैन करके कनेक्ट कर सकते हैं आप बिना कोई पासवर्ड डाले। One time data limit का ऑप्शन आता है तो आप इसे ऑन कर देंगे। और आप एक बारे में कितना इंटरनेट यूज़ कर मतलब दूसरों को देना चाहते हैं, जैसे कि मैं सिर्फ 500 एम बी ही किसी को शेयर करना चाहती हूँ, तो यहाँ पे ऐसे चेंज करके ओके कर लेंगे। ठीक है, जो भी hotspot से कनेक्ट होगा तो उसको इतना ही इंटरनेट मिलेगा। When exceed पे आपका नोटिफाई और टर्न ऑफ दोनों होना चाहिए या सिर्फ नोटिफाई, तो मैं ऊपर वाला सिलेक्ट करके रखूँगी। इसके बाद बैक कर लेंगे और इसके बाद ये वाला ऑप्शन आपका हमेशा ऑन रहना चाहिए। इससे क्या होता है, कोई भी डिवाइस अगर कनेक्टेड नहीं होता है तो ये ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है दस मिनट में। ठीक है, इसके बाद बैक कर लेंगे। hotspot की सेटिंग हो चुकी है और यहाँ पे hotspot का आपको शॉर्टकट देखने को मिल जाता है। इस पर क्लिक करके रखेंगे ना तो भी आप डायरेक्टली इसी ऑप्शन पे आ जाएंगे। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।